उस्तु नमस्कार आप सभी लोगों का हमारी एक नई भूतिया कहानी में स्वागत है आज की भूतिया कहानी में हम आपको भूतिया बिरिच पराधारित एक दरावनी कहानी सनाएंगे यहाँ कहानी एक छोटे से गाउं के चारो और गोंते दरावने मोहल की है जहां एक तुराना पुल एक भैंकर और स्रापित रहस के साथ ख़ड़ा हुआ था यह पुल उस गाउं का एक मात जड़ के साथ जुड़ा हुआ था और लोग इसके पास भी गुजरने की कोशिस नहीं करते थे एक भी इनसान इस पुल के नीचे जाने की हिम्मत नहीं करता था क्योंकि कहानियों में कहा जाता है कि वहां रात को खतरनाक आवाजे भी सुनाई देती हैं और वहां अजीब अजीब ठीखे भी आती हैं गाउ का नाम था रामपूर और यहां की लोग फुल के पास कभी भी नहीं जाते थे वे फुल के बारे में कई किस्ते भी सुनते हैं लेकिन खुई नहीं जानता है कि यह सब सच है यह तिर कीवल गाउ की भुजर्भों की खलपनाका परिण्याम है रामपुर के एक युवक का नाम विक्रम था जो की गाउं के लोगों की आवाज शुन कर डर जाता था विक्रम का नाम गाउं के बच्चों के बीच एक डरावनी कहानी के साथ जुड़ गया था और उसे डरने की आदत हो गई थी एक दिन विक्रम के दोस्त उसके छुट्टी के दिन बुलाए और बताया कि वे उस पुल के पास जा रहे हैं और उसको भी साथ ले जाना होगा विक्रम डर से कांप उठा लेकिन उसके दोफ्तों ने उसे मजबूर किया कि वह चाहे तो घर पर रह तकता है लेकिन विक्रम को उनके साथ जाना ही पड़ गया गाउं के बच्चे और विक्रम फुल के पास पहुंचे और वहां कुछ देर खेलने लगी दिन बीतने के बाद जब रात आई तो उन्होंने एक बड़ी पेंड की नीचे बिश्राम करने की सोची नोंने अपनी कहानियों का अनन्द लिया और धीरे धीरे शोने की तरब बढ़ने लगते हैं तोड़ी देर बाद जब रात के अंदकार में उसकी आखें बंद हो गई तो उन्होंने एक अजीट सी आवाज सुनी आवाज आती गई और फिर वो यह जानने के लिए उठ जाते हैं की यह आवाज कहां से आ रही है जब विक्रम और उसके दोस्त पुल की और बढ़ेतों वे देखा की पुल की नीचे कुछ अजीब आवाज आ रही है जैसे की कोई उन से लत्पत हो रहा है आवाज से डर से वे सभी डर जाते हैं और पुल के पास पहुँचे और देखा की पुल की और से एक विक्त निकल रहा है जिसका सरीर और सिर पे बलड निकल रहा है वह विक्त अपने हाथों में कुछ लिए हमारी तरफ आ रहा है उसकी आवाज काफी डराऊनी थी विक्रम और उसके दोस्त डर जाते हैं लेकिन वे विक्त की मदद करने के लिए निश्चे ही सोच लिए हैं वे उसके पास गए और पूछा क्या हुआ ठीक हो ना आप क्या हुआ ऐसे हुआ विक्त अपने डरे हुए चेहरे पर हाथ रख कर बोला क्रिप्या मेरी मदद करे मेरी जान को खत्रा है विक्रम ने पूछा क्या हुआ आप कहा से आये हो और आपके साथ क्या है विक्त ने डरते हुए बता पर शुरू किया मेरे साथ एक भयानक स्राप है जिसके कारण में अब एक आउतरित आत्मा बन गया हूं। मेरी जान को खटा है और मैं इस स्राप को तोड़ने के लिए इस पुल की ओर आया हूं। प्रका मेरी मदद करें इस पुल को तोड़ने में हमारी मदद की अवशकता है। विक्राम और उसके दोस्त डर से थर्थराने लगते हैं लेकिन वे वेक्ष की मदद करने के लिए निश्चे किया। उन्होंने सोचा की एक ऐसा मौका है जिस्ते की वे अपनी गाउं की लोगों के सामने हीरो बन सकते हैं। वे वेक्ष के साथ मिलकर पुल की साइड आगे बढ़ते हैं और वहां पहुँशकर उन्होंने देखा की पुल बहुत पुराना और खुरूर दिख रहा है। पुल की छाया में उन्होंने वेमपेर की आफों का पालन किया जो की वो दरावनी दिख रही थी। वेक्ष ने उन्होंसे कहा अब हमें इस पुल को तोड़ने की तैयारी करनी चाहिए। लेकिन यह काम बहुत ही कतरनाक है। विक्रम और उसके दोस्त तैयारी करने लगते हैं और वेक्ष को तोड़ने का काम शूर भी कर देते हैं। पुल को तोड़ने के लिए उन्होंने कुछ खुदाई और वेमपेर की आफों के साथ लड़ने की कोशिस करने लगते हैं। यहां जबर्जस्त संगरसता की विक्ष की आवाज और पुल की सुन्सान और डरावनी चाया भी दरावना महोल प्रकट हर रहें। वेमपेर के साथ लड़कर विक्रम और उसके दोस्त ने पुल को तोड़ दिया और वेमपेर को हरा दिया। पुल की तोड़ देने के बाद विक्रम और उसके दोस्त का धन्यवात किया और उन्होंने एक चांस दिया की वाज वेमपेर की आखों में कैद में बंदी आत्मा को भी छुड़ा सकते हैं। विक्रम और उसके दोस्त ने मिलकर कई खठनाईयों का सामना किया लेकिन वे निरंतर आगे बढ़ते रहे और वेमपेर की आखों को तोड़ने में कामियाब हो जाते हैं। वेमपेर की आखों को तोड़ने के बाद वेमपेर की आत्मा उनके सरीर से मुक्त हो जाती है और वह बिलकुल आम इंसान की तरह दिखाई देनी लगता है। यह गटना रामपुर गाव के लोगों के लिए महत्पूर पाठ हो गई थी और वे समझ गए थी कि किसी भी चीज को डर के साथ नहीं देखना चाहिए बलकि उसकी सच्चाई को जानने का प्रियास करना चाहिए। बिकरम और उसके दोस्तों ने अपनी साहस और संकल्प के साथ वेमपेर के साथ लड़ने का निश्चे किया और उनकी मदद की जिस्ते की वे गाव के लोगों के लिए एक हीरो बन गए थी तो दोस्तों यह थी आज की भूतिया खानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जिरूर बताईएगा मिलते हैं इंगले वीडियो में तब तक इस जिए